hello dosto, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है Technical Sujeet यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने laptop में power saving mod को इनेबल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कंप्यूटर तो जो है डायरेक्ट बिजली से चलता है और laptop में बैटरी होती है। तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे laptop की बैटरी जो है काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो उस सिचुएशन में हमारा जो laptop पे कोई भी अगर काम करते रहते हैं तो बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाती है laptop की। तो उस पोजीशन में power saving mod लगा करके हम अपने laptop की बैटरी को जो है आधे से एक घंटे ज़्यादा चला सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखना और कैसे आपको power saving mod को इनेबल करना है अपने laptop में, वीडियो को वीडियो में सभी स्टेप मैं आपको बताऊंगा। तो इसीलिए वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, नहीं तो आपको वीडियो समझ में नहीं आएगा। और साथ में दोस्तों जो लोग इस चैनल पे नए हैं, जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जल्दी से जल्दी जब भी वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों laptop में power saving mod on करने के लिए आपको मैं laptop की स्क्रीन पे लेके चलता हूं, वैसे मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे देख सकते हैं हम laptop की स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको laptop की स्क्रीन पे आ जाना है और यहाँ पे आ जाने के बाद आपको सबसे पहले अपना कंट्रोल पैनल ओपन करना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए यहाँ पे स्टार्ट मेनू के ऑप्शन पे जाएंगे एंड यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपके laptop की जो है कंट्रोल पैनल की सेटिंग ओपन हो जाएगी। यहाँ पे इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है तो इस सिचुएशन में आपको यहाँ पे कैटेगरी पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे लार्ज आइकन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको ऑप्शन ढूंढने में कठिनाई नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन ढूंढना है पावर ऑप्शन का। पावर ऑप्शन आपको ढूंढ लेना है और इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। पहला यहाँ पे देख सकते हैं automatically balance performance with energy, मतलब कि ये ऑटोमेटिकली जो है आपके कंप्यूटर की सॉरी laptop की स्पीड पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे आप power saving mod लगा करके आप अपने laptop की बैटरी को ज़्यादा से ज़्यादा चला सकते हैं। तो यहाँ पे हम पावर सेव सेविंग मोड पे क्लिक करेंगे तो हमारे laptop में power saving mod activate हो जाएगा। तो हमने power saving mod activate कर लिया है एंड यहाँ पे हमारे laptop की बैटरी जो है अब जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाती थी, तो अब जो है power saving mod लगा देने के बाद laptop की बैटरी कम ख़त्म होगी, दे, देर तक चलेगी। यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस का भी ऑप्शन है, तो इसमें आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, तो आपको power saving mod को जो है ऑन रहने देना है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा मैं और आपको बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे साइड में आपको एक सेटिंग मिल जाती है, उस सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको इस सेटिंग पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है change when to turn off on the display, मतलब कि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप अगर laptop को चलता हुआ छोड़ देते हैं तो उस सिचुएशन में डिस्प्ले जो है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है, डिस्प्ले की लाइट जो है बंद हो जाती है। तो दो मिनट बाद बंद होती है। यहाँ पे देख सकते हैं पावर ऑन है, बैटरी लिखा हुआ है पावर बैटरी, एंड यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं टर्न ऑफ the display, मतलब कि आप टाइम सेट कर सकते हैं कि जैसे कि आप माउस पॉइंटर पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे डिस्प्ले पे लाइट आती है, उसी हिसाब से यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं। जैसे कि आपने laptop पे कोई भी काम अधूरा छोड़ दिया तो उस सिचुएशन में डिस्प्ले जो है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसा कि आप पाँच घंटा लगाना चाहते हैं, फाइव आवर्स के बाद आपकी डिस्प्ले पर की लाइट जो है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगी। तो उस सिचुएशन में आपको वन मिनट्स पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों अगर आप वन मिनट तक आपने laptop पे कोई भी एक्टिविटी नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है आपकी डिस्प्ले जो है ऑफ हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी बैटरी को बचा सकते हैं, अपने laptop में power saving mod लगा सकते हैं। दोस्तों वीडियो में सभी स्टेप मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों वीडियो में सभी स्टेप था वही मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों अगर वीडियो समझ में नहीं आया है तो वीडियो पे कमेंट कर देना, मैं इस पे नया वीडियो बना दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें, और साथ में जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, आप अपना ख्याल रखिएगा।